नेक्स्ट देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर है। फोर में भी सेम यही काम करना था, आपको फंक्शन दे दिया गया है, आपने हार्मोनिक चेक करना है, दोनों के डबल डेरिवेटिव्स निकालोगे, पहले सिंगल सिंगल निकालोगे, निकालने के बाद उसको ऐड करोगे तो एट द एंड आप देखोगे आपका आंसर जीरो आ जाएगा, फंक्शन हार्मोनिक हो जाएगा। नेक्स्ट आपने उसको Harmonic conjugate निकालना था, उसके लिए सी आर इक्वेशंस लिखोगे, दोनों टर्म्स की वैल्यूज़ लगाओगे आप यू वाली टर्म्स की, उसके रिस्पेक्ट से partial v over partial y आ जाएगा, partial v over partial x आ जाएगा। वाई वाली टर्म को इंटीग्रेट करोगे with respect to y, integrate करने के बाद बच्चों आपके पास एक कांस्टेंट आ जाएगा, उसको फिर आप डिफ्रेंशिएट करोगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, जिसके रिस्पेक्ट से इंटीग्रेट किया था उसके ऑपोजिट के रिस्पेक्ट से आप डिफ्रेंशिएट करोगे, तो करने के बाद बच्चों आपके पास partial v over partial x आ जाएगा, उसकी वैल्यू लगाओगे, ये दोनों टर्म्स कैंसिल हो जाएगी, h dash of x equal to zero आ जाएगा और यहाँ से एच ऑफ एक्स का आंसर आ जाएगा सी। उसके बाद बच्चों आप इसको वी के अंदर पुट करोगे तो एट the end आपकी Harmonic conjugate का आंसर आ जाएगा। कोरस्पॉन्डिंग एनालिटिक फंक्शन के लिए यू की वैल्यू पुट करोगे, वी की वैल्यू पुट करोगे तो कोरस्पॉन्डिंग एनालिटिक फंक्शन का आंसर आ जाएगा। इसी तरह बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स अब आप लोगों ने खुद कर लेना है। फाइव में एक चीज़ थी कि लॉग और ई था, लॉग और ई बेसिकली नेचुरल लॉग के इक्वल होता है, that's why इसको नेचुरल लॉग के फॉर्म में चेंज करके आप सॉल्व करोगे। तो क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स बच्चों आप लोगों ने खुद कर देना। उसके अलावा मैं आपको कुछ पिक्चर्स भी सेंड कर दी हैं जिसमें बच्चों इसके सोल्यूशन है, मैं आप लोगों को अगेन बता देती हूँ। उसमें भी आपने यही सारा काम करना है, Harmonic function निकालना है, Harmonic conjugate निकालना है, उसके बाद यू और प्लस एओटा वी की वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर देना है। तो आप लोग ये क्वेश्चन ट्राई करिएगा, अगर किसी स्टेप में प्रॉब्लम हुई तो मुझसे पूछ लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है। सेवन में भी बच्चों यही काम है, आपको एक फंक्शन दे दिया था, देखें आप वो यू की फॉर्म में था, आपने उसका पहले एक्स के रिस्पेक्ट से पार्शियल डेरिवेटिव निकाला, जहाँ दो दो दफ़ा एक्स आ रहा होगा वहाँ पे बच्चों प्रोडक्ट रूल लगेगा। इसी तरह आपने उसका double derivative with respect to x निकालना है, फिर आपने उसका यू का derivative with respect to y निकालना है, फिर यू का double derivative with respect to y निकालना है। दोनों के डबल डेरिवेटिव्स को बच्चों जब ऐड करोगे तो आप देखोगे एक की एक टर्म प्लस साइन के साथ आ रही होगी, दूसरे की वही टर्म नेगेटिव साइन के साथ आ रही होगी, तो सारी टर्म्स कैंसिल हो जाएंगी और इसका आंसर जीरो आ जाएगा। इसका मतलब ये आपका Harmonic function, ये फंक्शन जो यू था ये हार्मोनिक है। उसके बाद Harmonic conjugate के लिए आप सी आर इक्वेशंस लिखोगे, दोनों इक्वेशंस में यू वाली टर्म की वैल्यू पुट करोगे तो ये आ जाएगा। जो वी वाली टर्म होगी बच्चों उस पर आप लोग इंटीग्रेशन अप्लाई कर दोगे विद रिस्पेक्ट टू we. अब जहाँ पे दो फंक्शंस आ रहे होंगे वाई इंटू साइन वाई, जैसे कि देखिए यहाँ पे वहाँ इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स लगेगा आपके पास कि first function as it is integration of second function minus integration integration of second function into derivative of first function. आप इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स लगाओगे, उसको सॉल्व करोगे तो एच ऑफ एक्स की फॉर्म में कांस्टेंट आ जाएगा। उसके बाद इसी टर्म का with respect to x derivative लोगे, लेने के बाद जो partial v over partial x की वैल्यू होगी पुट करोगे, आप देखोगे सारी टर्म्स कैंसिल हो जाएंगी, h dash of x equal to zero हो जाएगा और यहाँ से इसका इंटीग्रेशन करने के बाद एच ऑफ एक्स की वैल्यू आ जाएगी सी। तो ये वी वाले टर्म में पुट करोगे तो बच्चों आपके पास Harmonic conjugate आ जाएगा। उसके बाद कोरेस्पॉन्डिंग एनालिटिक फंक्शन के लिए फिर वो you plus aorta we लिखोगे, यू और वी की वैल्यू पुट करोगे तो आपके पास कोरेस्पॉन्डिंग एनालिटिक फंक्शन भी आ जाएगा। इसी तरह बच्चों क्वेश्चन नंबर एट और नाइन में ये आप खुद करोगे, इसकी कैलकुलेशन मैं आपको सेंड कर दूंगी, आपने वहाँ से टैली कर लेनी है।
उसके बाद बच्चों आज के लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है टेन इनवर्स एक्स वाला, tan inverse minus y over x है। इसमें भी आपने सेम वही काम करना है। ए पार्ट में आपने चेक करना है कि आपका फंक्शन Harmonic है या नहीं है। Harmonic के लिए आपने टेन इनवर्स की आपको पता है इसका derivative one over one plus x के और एंगल का अगेन डेरिवेटिव होता है, उस रिस्पेक्ट से आप इसका एक्स के रिस्पेक्ट से डेरिवेटिव निकाल लोगे, फिर double derivative with respect to x लोगे, इसी तरह वाई के रिस्पेक्ट से डेरिवेटिव निकालोगे, double derivative with respect to y लोगे। जब इनके डबल डेरिवेटिव्स को आप ऐड करोगे, देखोगे एक प्लस साइन के साथ एक माइनस साइन के साथ है तो वो इक्वल टू जीरो हो जाएगा। इसका मतलब ये आपका फंक्शन Harmonic है। फिर आपने उसके Harmonic conjugate निकालने, उसके लिए सी आर इक्वेशंस लिखोगे, यू वाली टर्म्स की वैल्यू पुट करोगे तो वी वाली टर्म्स की वैल्यू आ जाएगी। जो वी वाली टर्म वाई के रिस्पेक्ट से उस चीज़ का इंटीग्रेट करोगे, इंटीग्रेट करोगे तो देखो फंक्शन और उसके साथ उसका डेरिवेटिव होना चाहिए। डेरिवेटिव के लिए टू वाई होना चाहिए था, टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे, फंक्शन नीचे ऊपर उसका डेरिवेटिव तो आपके पास नेचुरल लॉग आ जाता है इंटीग्रेशन में। उसके बाद अगेन इसका आप डेरिवेटिव लोगे एक्स के रिस्पेक्ट से, वहाँ से सॉल्व करके एच डैश ऑफ एक्स लिखोगे और एच ऑफ एक्स की वैल्यू निकालोगे, जो वैल्यू निकल जाएगी वी में पुट करोगे तो ये आपके पास Harmonic conjugate आ जाएगा। सिमिलरली बच्चों कोरेस्पॉन्डिंग एनालिटिक फंक्शन के लिए आप लिखोगे ये आपके पास यू प्लस आयोटा वी होता है, यू की जगह यू की वैल्यू पुट करोगे, वी की जगह वी की, तो यहाँ पे आपका कोरेस्पॉन्डिंग फंक्शन का काम भी कंप्लीट हो जाएगा। अब बच्चों ये पहले टेन क्वेश्चंस जो मैंने आपको समझाए हैं इसे सुने समझे, अगर किसी भी स्टेप में प्रॉब्लम है तो मुझसे पूछ लें।